मकर राशी वार्शिक राशिफल दो हजार तेईस हमेशा से हर संस्कृती और देशकाल में लोगों द्वारा जोतिश का सहारा लिया जाता रहा है अपने भविश्य को जानने और उसे भेतर बनाने के लिए समय समय पर इस विधा में बदलाव और विस्तार होता आया है तो चलिए जानने का प्रयास करते हैं कि मकर भविश्य फल दो हजार तेईस या कहें मकर वार्शिक राशिफल दो हजार तेईस कैसा रहने वाला है और किन बातों से उनको संभल कर रहना होगा मकर राशी वालों के लिए काम और पेशे के संबद में उनका आने वाला भविश्य इस वर्ष आउसत आकार लेगा और मिश्रित फल देगा वर्ष की शुरुआत में आपको उच्च अधिकारियों, वरिष्ट व्यक्तियों और अनुगुवी लोगों का सहयोग प्राप्ठ होगा क्योंकि ब्रहस्पती की द्रिष्टी आपकी राशी के सप्तम भाव पर पड़ रही है इस वर्ष आप अपने काम और पेशे के क्षेतर में इमानदारी के बल पर सफलता की उचाईयों तक पहुझेंगे इस दौरान कुछ गुप शत्रू आपके काम में बाधार डाल सकते हैं 22 अप्रेल के बाद आपकी राशी के दस्वे घर में गुरू की द्रिष्टी होने के कारण नौकरी में आपको पदोन्नती प्राप्त हो सकती है और मन्चाहे स्थान पर आपका स्थानांतरन भी हो सकता है साल के शुरूाती दिनों में आय का निरंतर प्रवा बना रहीगा क्योंकि ब्रहस्पती की शुप द्रिष्टी आपकी राशी के ग्यारवे घर पर पड़ रही है ब्रहस्पती 22 अप्रेल के बाद आपकी राशी के चतुर्थ भाव में गोचर करेगा उस समय आपके पास जमीन, भवन और वाहन हो सकते हैं क्योंकि ब्रहस्पती की द्रिष्टी अश्टम भाव पर भी है इसलिए ससुराल पक्ष से पैत्रिक संपत्ती, खजाना या संपन्नता मिलने की संभावना भी है मकर राशी वार्शिक राशिफल 2023 परिवार और समाज मकर राशी के जातकों के लिए पारिवारिक द्रिष्टिकोंड के लिए यह वर्ष अनुकूल रहेगा और आपका कौशल और कार्यक्षमता बढ़ेगी मकर राशी की आकरामकता मेश या सिंग से कभी मेल नहीं खाती है आपकी समग्र सामाजिक लोग प्रियता इस वर्ष भी बढ़ रही है ऐसा इसलिए है क्योंकि आप दूसरों को खुश करने के लिए अपने रास्ते से हट रही है और उनके अच्छे गुणों को विक्सित करने की पूरी कोशिश कर रही है आपके लिए सामान्य तौर पर दोस्ती अच्छी होती दिख रही है आपका सामाजिक दाइरा बढ़ रहा है आपको समूहों में काम करने में अधिक मजा आ रहा है नए और महत्वपूर्ण दोस्त सामने आ रही है मकर राशी वार्शिक राशिफल 2023 विवा और प्रेम संबंद इस वर्ष आपकी राशी का सात्वा भाव अत्यंत मजबूत है जिस पर आपके अपने लगन के स्वामी ग्रह शनी द्वारा अधिग्रहित कर लिया गया है एक व्यक्ति के लगन के स्वामी ग्रह को हमेशा उसके लिए लाबकारी माना जाता है क्योंकि वह उसके मामलों पर सकारात्मक प्रभाव डालता है इसी कारण इस वर्ष शनी आपके जीवन में सकारात्मक्ता का संकेद दे रहा है इस दौरान आपके विवा और प्रेम के साथ साथ दोस्ती के गम भी रिष्टे बन सकते हैं या उनकी नीम रखी जा सकती है इस वर्ष आपका लंबे समय से चला आ रहा मिस्टर या मिस्स राइट का इंतजार खतम होने जा रहा है अब आपकी जिन्दगी में भी प्यार की घंटी या विवा की शहनाई बजने की पूरी संभावना दिख रही है आप हर चीज के बारे में हमेशा बहुत सतक रहते हैं लेकिन इस वर्ष दो हजार तेईस में आपका सामना व्यक्तिगत जोखिम यूनतम रहेगा मकर राशी वार्शिक राशिफल दो हजार तेईस स्वास्थ्य जीवन मकर राशी वालों के लिए स्वास्थिकी द्रिष्टी से यह वर्ष सामान्य रूप से शुब रहेगा यदि किसी को पहले से कोई बीमारी नहीं है तो यह वर्ष स्वास्थिक के लिए सकारात्मक परिणाम देगा आपकी सामाजिक व्यस्तताओं के कारण आप अपने स्वास्थिके प्रती सतर्प नहीं रहेंगे और अपने आहार के लिए नियमित दिन्चर्या बनाये रखने में सक्षम नहीं होंगे इस साल अनियमित और अनियोजित तरीके से काम करने के कारण आपके स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है बहतर होगा कि खानपान की दिंचर्या को बनाए रखा जाए और लापरवाही से परहस किया जाए मकर राशी वार्शिक राशिफल 2023 शिक्षा और करियर मकर राशी के छात्रों के लिए प्रतियोगी परीक्षा की द्रिष्टी से मकर भविशफल 2023 सामान्य रूप से शुब रहेगा सफल्ता प्राप करने के लिए यक्ति को अथक और निरंतर कार्य करना होगा विद्यार्थियों में पढ़ाई के प्रती रुची बढ़ेगी विदेश यात्रा की द्रिष्टी से मकर भविशफल 2023 अनुकूल रहेगा वर्ष की शुरुआत में गुरू के आपकी राशी के तीसरे भाव में के गोचर प्रभाव के कारण आप कई छोटी यात्राओं के साथ दूर की यात्राएं भी करेंगे मकर राशी वालों को 22 अप्रेल के बाद दूर दरास के निवासियों को अपने जन्म स्थान पर जाने का मौका मिल सकता है द्वादश भाव में गुरू की द्रिष्टी आपके लिए विदेश यात्रा की शुरुआत भी कर सकती है